हे वाईटीबीएन्स की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आप manali में लोकल ट्रैवल करना चाहते हैं, जैसे आप लोकल SightSeeing करना चाहते हैं या रोहतांग पास जाना चाहते हैं, मणिकरण जाना चाहते हैं, कसोल जाना चाहते हैं, रोहतांग पास जाना चाहते हैं, वशिष्ठ टेम्पल जाना चाहते हैं, तो इस तक पहुंचने के लिए सबसे सस्ता Mode Of Transport क्या होने वाला है, आज पर यह डिटेल्ड वीडियो मैं लेकर के आया हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने YTBharat channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लो। नीचे रेड बटन आ रहा है, क्लिक करके सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबाना, ऑल को सेलेक्ट करना ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना और किसी अगर दोस्त को ये इंफॉर्मेशन चाहिए तो तुरंत जो है उसको शेयर कर देना। इसके साथ साथ ऊपर आई बटन आ रहा है, वहां पर मेरे पुराने वीडियोस की सारी डिटेल दी गई है। क्लिक करो आई बटन पर, वीडियो ओपन होकर के आएंगे, उनको देखो। इसके साथ साथ अगर आप YTBharat channel पर 250 से ज्यादा मेरे ट्रैवल वीडियोस को देखना चाहते हैं तो अभी यूट्यूब के YTBharat channel पर जाओ, सर्च करो, research करो, पूरी तरह से इंडिया के ट्रैवल डेस्टिनेशन को देखो और बहुत सारा एंजॉय करो। आइए शुरू करते हैं आज का ये बहुत ही डिटेल्ड वीडियो। चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में। आइए दोस्तों।
दोस्तों YTBharat channel पर मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि Manali sightseeing से रिलेटेड इतनी डिटेल इंफॉर्मेशन आज तक किसी ने भी आपको प्रोवाइड नहीं करी होगी। This is first time on any medium जहां पर आपको बताया जा रहा है Manali sightseeing के लिए किस सीजन में कौन से प्लेसेस के लिए जिनका डिस्टेंस माल रोड से कितना है, कौन सा आपको घूमने के लिए मीडियम सजेस्ट किया जा रहा है या उसका अल्टरनेट मीडियम क्या हो सकता है, एक एक डिटेल, कितना आपका एक्सपेंस होगा, कौन-कौन से माध्यम होंगे, मीडियम होंगे, जैसे बाइक होगी, टैक्सी होगी या ऑटो होगा, आप क्या कर सकते हैं, इन सारी डिटेल्स को मैंने इस एक वीडियो में लेकर के आ गया हूं। और अगर आप manali विजिट करने वाले हैं इस साल, अगले साल या उसके बाद के सालों में, तो आज का वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाला है। बने रहिए वीडियो पर लास्ट तक एक एक डिटेल को अच्छी तरह से जानने के लिए। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आपके सामने पिक्चर है Manali sightseeing की, जिसमें हमने जो भी आपको प्लेसेस हैं manali में जो स्टैंडर्ड दिए जाते हैं उन सबको कवर किया है।
लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये वीडियो उन ट्रैवलर्स के लिए बनाई गई है जो विथआउट पैकेज Manali विजिट कर रहे हैं। जबकि देखा जाए तो मोस्ट ऑफ द जो हमारे लोग हैं जो Manali जाते हैं, खास करके हनीमून ट्रैवलर्स, वो पैकेज लेकर के ही जाते हैं। और मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि उनको पैकेज लेकर के ही जाना चाहिए, या वो फैमिलीज जो किसी भी तरह का हैसल नहीं चाहती हैं, प्रॉब्लम नहीं चाहती हैं, टेंशन नहीं चाहती हैं, उनको पैकेज लेकर के ही जाना चाहिए। क्योंकि पैकेज आजकल Manali के इतने कॉम्पिटिटिव रेट्स में प्रोवाइड किए जा रहे हैं कि वो बस सौ रुपये से लेकर के दो सौ, ढाई सौ रुपये तक के मार्जिन में आपको पैकेजेस प्रोवाइड कर देते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा कंपटीशन है। तो मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि अगर आप फैमिली के साथ जा रहे हैं या आप एक हनीमून ट्रैवलर हैं तो आप पैकेज लेकर के ही जाइए हमेशा। और अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ जा रहे हैं तो आप कम से कम खर्च में अपने अकॉर्डिंग किस तरह से Manali को विजिट कर सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, सब कुछ आपके हाथ में होगा। इसके लिए इस वीडियो पर आप लोग बने रहिए। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आप लेफ्ट हैंड में देख रहे हैं सीरियल नंबर, इसमें मैं आपको वन टू थ्री फोर प्लेसेस के बारे में बताऊंगा जो Manali में सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं SightSeeing के लिए। पैकेजेस में भी यही प्रोवाइड किए जाते हैं। सीरियल नंबर के बाद हम आपको बताएंगे सीजन के बारे में। सीजन का ये कॉलम है। नेक्स्ट कॉलम है प्लेसेस टू विजिट, कहां कहां पर आपको घूमने को मिलेगा, डिस्टेंस माल रोड से कितना कितना है, सजेस्टेड मैं कौन सा सजेस्ट कर रहा हूं मेरे अकॉर्डिंग, मेरे एक्सपीरियंस के बिहाफ पर, जो मुझे इतना लंबा एक्सपीरियंस है Manali का, आपको कौन से सीजन में कौन से मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से Manali का SightSeeing करना चाहिए। इसके साथ साथ मैं आपको ऑल्टरनेट्स भी बताऊंगा, कितने खर्च में आप इनके अलावा ऑल्टरनेट लेकर के Manali की SightSeeing कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट कर देते हैं। सीजन में सबसे पहले जो मैं आपको नंबर वन पे बता रहा हूं, पूरे साल आप Manali की लोकल SightSeeing कर सकते हैं, जो Manali के मॉल रोड के आसपास लगभग फाइव किलोमीटर्स के एरिया में पड़ता है। अगर आप इसको एक दिन में कवर नहीं कर सकते तो मैं आपको सजेस्ट ये करूंगा कि आप इसको जब आपका वापस दिल्ली लौटने का टाइम होता है तो लगभग दिल्ली के लिए वापस बसें चलती हैं चार से पाँच बजे के आसपास या उसके बाद, तो आप जो लास्ट डे आपका Manali में होगा उस दिन ये लोकल SightSeeing कर सकते हैं। यानी कि दो दिन मिलेगा आपको, जिस दिन आप Manali पहुंचे या जिस दिन से आप आ रहे हो, मैं सजेस्ट ये करूंगा वापस दिल्ली, तो आप हमेशा लोकल SightSeeing करिए। लोकल SightSeeing के लिए सबसे popular places Club House, Van Vihar, Mall Road, Hadimba Devi temple, Manu temple, Tibetan monastery, old Manali. तो ये प्लेसेस हैं जो मॉल रोड पर ही हैं या माल रोड के बहुत ही नियरेस्ट पड़ते हैं।
अगर आप इसके लिए टैक्सी करते हैं तो आपको ये टैक्सी पड़ती है लगभग 1200 से 1500 रुपये, जो आपकी ऑल्टो होती है, जिसमें चार लोग ज़्यादा से ज़्यादा बैठ सकते हैं। तो आप ये अगर करेंगे तो आपका इतना खर्च आएगा 1200 से 1500 रुपये। और अगर आप मेरे अकॉर्डिंग मैं जो आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, आप खुद पैदल घूम सकते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दिया है कि जिस दिन आप पहुँचे manali या आप जिस दिन वापस manali से दिल्ली आ रहे हों, तब आप इन प्लेसेस पे लोकल SightSeeing कर सकते हैं, क्योंकि आपके हाथ में है जितने आप प्लेसेस कवर करना चाहें। तो बाय वॉकिंग भी आप इसको घूम सकते हैं, क्योंकि वॉक करने से आपको सराउंडिंग्स भी पता लग जाएंगी manali की, और वो बहुत ही आपका एटमॉस्फेयर आपको सूट करेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग आप इसको वॉक करिए, क्यों आप 1200 से 1500 रुपये लगा रहे हैं, इस तरह से आप कवर कर सकते हैं manali का लोकल SightSeeing. नेक्स्ट चलते हैं, आपको सीजन में हम डिवाइड कर रहे हैं अब इस यहाँ के टूर को, जो है Solang valley and Vashisht temple. पहला सीजन आपको बता रहे हैं मार्च से लेकर के अक्टूबर। अक्टूबर मार्च से लेकर अक्टूबर में अगर आप सोलांग वैली या वशिष्ठ टेम्पल कवर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको दूरी बताएंगे। मॉल रोड से करीब 14 किलोमीटर की दूरी पर है। मेरे अकॉर्डिंग मैं सजेस्ट करता हूं कि आप ऑटो से जा सकते हैं, जो आपको 600 से 700 रुपये लेगा। 600 तब लेगा जब आप सिर्फ सोलांग वैली जाएंगे, और मेरे अकॉर्डिंग तो आप वशिष्ठ टेम्पल को ज़रूर ऐड करिए, तो आपको लगभग 700 रुपये का चार्ज लगेगा। और इसके अलावा आप बाइक से अगर जाना चाहते हैं, तो आप दो लोग हैं, बाइक से जाना चाहते हैं तो आपका रेंट लगेगा 500 रुपये से लेकर के 1500 रुपये तक। यानी कि जैसे स्कूटी ले लेते हैं तो 500 रुपये के आसपास, और रॉयल इनफील्ड या हिमालयन या उसके ऊपर केटीएम लेते हैं तो वो उसके अकॉर्डिंग रेट होता है, तो 500 से 1500 रुपये आपका लगेगा बाइक का रेंट या स्कूटर का रेंट, स्कूटी का कह लीजिए। उसके बाद आपको डलवाना होगा बाइक में पेट्रोल, जो आपका लगेगा लगभग 200 रुपीज़ के आसपास। तो इसमें आप सोलांग वैली या वशिष्ठ टेम्पल को कवर कर सकते हैं। अल्टरनेट में आपको बता देता हूं, घूमने के लिए आप ऑल्टो टैक्सी कर सकते हैं जिसमें चार लोग मैक्सिमम बैठ सकते हैं, 1500 रुपये। तो आप पैसे अगर बचाना चाहते हैं तो मेरे अल्टरनेट माध्यम को फॉलो कर सकते हैं, जिसमें चार लोग बैठ करके आप जाइए और आपका पैसा भी साथ में बचेगा। अब बात करते हैं जो सबसे फेमस टाइम है manali के अंदर, जिसमें पूरी स्नोफॉल कैप्ट हो जाता है manali, नवंबर से फेब मेन सीजन का टाइम manali में। उसके अंदर आप जाएंगे सोलांग वैली और वशिष्ठ टेम्पल कवर करने, तो जो चार चौदह किलोमीटर पड़ता है सोलांग वैली और करीब वशिष्ठ टेम्पल है 5 किलोमीटर्स। आपको फोर बाई फोर की जिप्सी से ही जाना पड़ेगा और कोई माध्यम नहीं है ले जाने के लिए। वो आपका लेगा 3500 रुपये। आपको सोलांग वैली भी ले जाएगा और वशिष्ठ टेम्पल भी ले जाएगा। 3500 रुपीज़ में आपको ये दो जगह घुमा दिया जाएगा। ये मेरे अकॉर्डिंग मैं सजेस्ट कर रहा हूँ सबसे बेस्ट है।
घूमने फिरने के लिए। कितने लोग बैठ सकते हैं फोर इंटू फोर की जिप्सी में, तो मैं आपको बता देता हूँ, एक ड्राइवर के साथ पांच लोग मैक्सिमम बैठ सकते हैं जिप्सी के अंदर, चार लोग बैक साइड में, एक ड्राइवर और एक ड्राइवर के साथ में। तो टोटल मिलाकर के आपके छह लोग बैठ करके जिप्सी में जा सकते हैं इंक्लूडिंग ड्राइवर। पैंतीस सौ रुपये में इस टूर को आप कंप्लीट कर सकते हैं अगर वाकई में स्नोफॉल का मजा लेना चाहते हैं तो, क्योंकि स्नो स्कूटर पर भी बैठ के जाएंगे तो बस दो लोग बैठ करके जा सकते हैं। अगर आप कपल हैं तो स्नो स्कूटर पे जा सकते हैं एक छोटे से बेबी के साथ, जो आपका हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह सौ रुपये लेता है। लेकिन फिर वो वशिष्ठ टेम्पल कवर नहीं करेगा और रिस्की भी होता है स्नो स्कूटर थोड़ा सा लिटिल बिट, तो मैं उसको मतलब अभी प्रीफर नहीं करना चाह रहा हूँ अपने सजेशन में। आगे चल लेते हैं, नेक्स्ट आपको बताते हैं नेक्स्ट सीजन के अकॉर्डिंग मार्च से अक्टूबर अगर आप कुल्लू, कसोल या मणिकरण कवर करना चाहते हैं, इन तीनों जगहों को मैं आपको कसोल का बता देता हूं कि कसोल का आउटर आपको कवर किया जाएगा, कुल्लू का भी आउटर आपको कवर किया जाएगा और मणिकरण गुरुद्वारे तक लेके जाया जाएगा आपको, जो बहुत ही जो है वो पीसफुल जगह है जहां पर आप बाबा जी के दर्शन कर सकते हैं। लगभग manali माल रोड से पड़ता है 85 किलोमीटर्स के आसपास। मैं सजेस्ट ये कर रहा हूं कि आपको ऑल्टो टैक्सी लेनी चाहिए जो 3000 से 3500 रुपये मैक्सिमम तक लेता है। आपको ये वैसे ढाई हज़ार में भी कई बार ले जाते हैं, लेकिन मेरा स्टैंडर्ड रेट मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूं तो 3000 से 3500 रुपये लेगा, जिसमें आप जा सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप ऑल्टरनेट देखें तो 85 किलोमीटर तक अगर आप बाइक चला सकते हैं तो वही सेम है, बाइक का रेंट लगेगा आपका 500 से 1500 प्लस पेट्रोल का खर्चा आएगा। इसके अलावा अगर आप फिर सीज़न की बात करें नवंबर से फेब, कुल्लू, कसोल, मणिकरण के लिए जो 85 किलोमीटर दूर है मॉल रोड से, अगर स्नोफॉल पड़ जाती है तो आपको फोर इंटू फोर की जिप्सी करनी चाहिए जो आपका थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लेगा इन स्नोफॉल के अंदर। या अगर स्नोफॉल नहीं पड़ रही है तो मैं सजेस्ट ये करूंगा कि आप ऑल्टो टैक्सी कर लीजिए, तो तीन हज़ार रुपये में आपको चार लोगों को कम से कम लेकर के चली जाएगी मणिकरण के लिए। तो ये मैंने ऑल्टरनेट आपको बताया, ऑल्टो टैक्सी कर लीजिए, लेकिन पहले ही पूछ लीजिएगा कि स्नोफॉल रास्ते में कहीं मणिकरण के ना मिल जाए, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, रास्ते से वापस आना पड़ेगा। इसलिए स्नोफॉल अगर पड़ रही है पूरे रास्ते पर तो आप फोर बाई फोर की जिप्सी से ही जाइए, जो पैंतीस सौ के करीब आपसे लेगा। इसके बाद लास्ट ऑप्शन पे चलते हैं हमारे जो SightSeeing है, जो सबसे फेमस है manali में, रोहतांग पास। दोस्तों रोहतांग पास पूरे ईयर नहीं खुला रहता, जून से लेकर अक्टूबर तक ओपन होता है। रोहतांग पास लगभग 25 किलोमीटर है manali मॉल रोड से, जहां पर आप ऑल्टो टैक्सी मैं सजेस्ट कर रहा हूं कि लेकर के जाइए, जो आपका ढाई हज़ार रुपये से मैक्सिमम तीन चार तीन हज़ार रुपये तक लेता है, जिसमें इंक्लूडिंग होता है रोहतांग पास का परमिट, जो तीन सौ रुपये का परमिट होता है। ढाई हज़ार से तीन हज़ार में रोहतांग पास का परमिट के साथ आप जा सकते हैं। ढाई हज़ार से तीन हज़ार में आपको इसलिए बता रहा हूँ रेंज, क्योंकि सीजन जब आ जाता है मेन, तो आपका जो है वो टैक्सी ड्राइवर तीन हज़ार रुपये तक ले लेते हैं, इसलिए मिनिमम टू मैक्सिमम रेंज इसके अंदर बताई जा रही है। और जून से अक्टूबर में अगर आप बाइक रेंट करके जाना चाहते हैं तो वही सेम अगेन 500 से लेकर के 1500 रुपये में आप लेकर के जा सकते हैं बाइक, जिसमें पेट्रोल एक्स्ट्रा होगा, प्लस तीन सौ रुपये का परमिट जहां से आप बाइक रेंट पे ले रहे हैं तीन सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा लेगा, परमिट आपको बना के दे देगा रोहतांग पास का। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने आपको पूरा बता दिया कि manali अगर आप टूर करना चाहते हैं तो मेरे अकॉर्डिंग मेरा जो एक्सपीरियंस है पूरा मैंने इस पेपर पे एक्सेल पे उतार दिया है, जिसके अकॉर्डिंग आप आई थिंक सब कुछ समझ चुके होंगे कैसे कैसे जाना है manali में SightSeeing के लिए, कैसे कैसे घूमना है। तो मेरे इस एक्सेल से, मेरे इस फॉर्मेट से आई थिंक आपको सारी डिटेल इंफॉर्मेशन मिल गई होगी लोकल SightSeeing से रिलेटेड। फिर भी अगर आपके कोई भी सवाल रह जाते हैं तो YTBharat चैनल पर आप comment करके मुझसे पूछ सकते हैं। सारे सवालों के जवाब अभी आपको हमेशा की तरह दिए जाएंगे। अगर आपने YTBharat चैनल को तो सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, जो फ्रेंड जा रहा है उसको शेयर कर दें ताकि उसको भी इंफॉर्मेशन मिल जाए। और अगर आप जा रहे हैं तो इससे बेटर इंफॉर्मेशन आपके लिए हो नहीं सकती। मिलते हैं YTBharat के इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ऑटो बुक करना चाहते हैं, बाइक रेंट पे लेना चाहते हैं, टैक्सी बुक करना चाहते हैं, तो उनके क्या-क्या कॉन्टैक्ट नंबर हैं जो मुझे पता है। मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर नेक्स्ट वीडियो में शेयर करने वाला हूं। YTBharat के इसी तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए बने रहिए YTBharat चैनल पर। धन्यवाद दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए YTBharat चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।